नमस्कार, One India Hindi में आपका सुपवागत है और मैं हूँ आपके साथ विबेग अमेरिकी राष्टपती चुनाओं में जबरदस्त बहुमस से जीतने वाले जो बाइडन आज अमेरिका के नए राष्टपती के तौर पर शपत लेने वाले हैं वो अमेरिका के 46 वे राष्टपती होंगे बाइडन के साथ वाइस प्रेजडेंट कमला हैरिस भी शपत लेंगी बाइडन का शपत ग्रहन बहुत ज्यादा सुरक्षा चिंताओं के बीच हो रहा है बता दे कि 6 जनवरी को यूएस कैपिटल बिल्डिंग पर टरम समर्थों ने कटोथी की गई है समहारों में पूर्व अमेरिकी राष्टपती डोनाल टरम्प शामिल नहीं होंगे इवेंट अमेरिका के समय नुसार सुभे 10 वजे शुरू होगा बाइडन और हैरिस के शपत लेने के बाद नव निर्वाचित राष्टपती का उद्गाटन सम्भोधन ह पाइडन अगले चार सालों एं राष्टपती कारेकाल का विजन बताएंगे वो कोविड-19 से जंग अमेरिकी एकोनॉमी को मजबूत बनाने और राष्ट की एकता को बनाए रखने के लिए अपनी योजनाव पर भी रोश्णी डालेंगे शपत ग्रहन के बाद अमेरिका की लंबे वक्त से चली आ रही परंपरा पास इन रेव्यूज निभाई जाएगी इसमें अमेरिके मिलिटरी अपने नए कमांडर इनचीफ को शक्तियों का शांती पूर्वक ट्रांसफर करेगी इवेंट में नए अमेरिकी राष्टपती और उनकी पतनी नए वाइस प्रेजडेंट और उनके पती शामिल रहेंगे जो वाइडन को वाइट हाॉस के लिए प्रेजडेंशल एस्कोर्ट दी जाएगी जो अमेरिकी सेना की भी सभी शाखाओं का प्रतनिधितों करेगी वैश्विक महाशक्ती अमेरिका के नव निर्वाचित राश्रपती का शपत गहन 20 जनवरी के दिन ही होता है अमेरिका और दुनिया के प्रमुक टीवी निउस चैनल जिसका सीधा प्रसारन दिखाएंगे अमेरिका के एतिहास में 20 जनवरी 2021 को एक नया अध्याय जुड़ जाएगा ये दिन दुनिया के सबसे प्राचीन लोक्तंतर के इतिहास में कई परंपराओं के तूटने और बदलने का साक्षी बनेगा अमेरिकी सम्विधान के बीसवे संशोधन के तहत नए राश्रपती के शपत गहन के लिए 20 जनवरी की तारीक भी निर्धारित की हुई है चुनाव होने के करीब धाई महीने बाद निर्वाचित राश्रपती शपत देते हैं ये हलाकि 1937 के पहले तक शपत ग्रहन 4 मार्च को हुता था ये धाई महीने का समय ट्रांजिशन पीरियड कहलाता है फ्रेंकलीन डी रुजवेल्ट पहले अमेरिकी राश्रपती थे जिन्होंने 20 जनवरी 1937 को शपत ली थी फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार